नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं तारिक महमूद बोल रहा हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल सुन रहे हैं। आज मैं जिस मौजू के ऊपर आपके साथ बात करना चाहता हूँ, वो है महंगाई। इस वक्त पाकिस्तान में स्पेशली वैसे तो पूरी दुनिया में महंगाई है मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर, लेकिन पाकिस्तान में स्पेशली मैं इसलिए कह रहा हूँ कि लोग इसको महसूस कर रहे हैं और बड़े बुरे तरीके से महसूस कर रहे हैं। तो इस महंगाई को, इसका मुकाबला करने के लिए अब हमें क्या करना है? ज़ाहिर है इसके आगे लेट तो नहीं जाना, इसका मुकाबला करना। जब भी किसी चीज़ पे या किसी कौम के ऊपर कोई दुश्मन हमलावर होता है तो उसका मुकाबला किया जाता है, नहीं तो वो कौम तबाह हो जाती है। तो महंगाई का मुकाबला करने के लिए मैंने जो ये चीज़ सजेस्ट की है या सोचा है अपने लोगों के लिए, वो ये है कि अपनी आमदन में इज़ाफ़ा किया जाए। अब आमदन में इज़ाफ़ा करने के लिए आपको प्लानिंग करनी होगी, सोचना होगा कि मैं अपनी आमदन में कैसे इज़ाफ़ा कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो इसके लिए ये है कि जो लोग हमारे मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें बनाने में मसरूफ़ हैं, उनको अपनी वो चीज़ें बनाने में इज़ाफ़ा करना होगा। उनको अगर कोई ज़मींदार है तो उसको अपनी फ़ी एकड़ पैदावार को बढ़ाना होगा, ताकि जितने ख़र्चे हो रहे हैं और जितने इस वक्त उसके एक्सपेंसेस आ रहे हैं, उसको पैदा करने के लिए कम अज़ कम उसकी पैदावार को बढ़ाने के लिए जो है उसे ये सोचना होगा। इसके लिए सबसे पहले पेपर वर्क करना होगा, प्लानिंग करनी होगी और फिर आगे कदम बढ़ाना होगा। बग़ैर सोचे समझे और अंधाधुंध अगर किसी चीज़ का हम इस्तेमाल करते हैं तो वो नुकसानदेह है। अब वो पहले वक्त गुज़र गए, पुराने वक्त गुज़र गए कि जब हम बेधुंध और अंधेरे में तीर चलाते थे। तो अब जो है ना वो हर कदम जो है वो सोच के रखना होगा कि हमने किस तरीके से अपने एक्सपेंसेस को, अपनी कास्ट को कम करना है और अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाना है। इसके लिए आप माहिरीन से, उस फील्ड के माहिरीन से मशवरा कर सकते हैं। उस फील्ड के जो दूसरे लोग हैं जो इसमें अच्छी पैदावार ले रहे हैं, उनकी तकलीद करनी होगी, उनके साथ मिलना होगा, तो फिर हम भी उस कामयाबी के कदम पर चढ़ सकते हैं, कामयाबी की सीढ़ी पर कदम रख सकते हैं कि जिसमें हमें भी अच्छी पैदावार होगी तो हम मुनाफे में जाएंगे। वो लोग जो छोटे कारोबार के साथ मुंसलिक हैं, उनको अपनी आमदन बढ़ाने के लिए अपने जो बेचने का रेट है उसको कम करना होगा। अगर कोई चीज़ फ़र्ज़ करें कि वो कोई फ्रूट की रेहड़ी लगाता है, सब्ज़ी लगाता है या उसके करियाने की दुकान है तो उसके मुख्तलिफ़ जो चीज़ों के रेट्स हैं, वो मंडी से लेके आता है, होलसेल से लेके आता है तो उसके ऊपर सारी उसकी जो कास्ट आती है किसी भी एक चीज़ के ऊपर, उसमें वो बजाय इसके कि पचास परसेंट मुनाफा लेना है, वो अपने मुनाफे को कम कर दे। तो इससे होगा ये कि जो आगे ख़रीदार है, उसको भी आसानी होगी, उसके लिए भी थोड़ा सा सस्तापन आ जाएगा और ये बेचने वाला जो है, उसकी सेल में इजाफ़ा हो जाएगा। तो इस तरीके से ये दोनों पार्टियाँ जो हैं, ख़रीदार भी और सेलर जो है, बेचने वाला जो है, इन दोनों को जो है ना वो प्रॉफिट मिलेगा और उनका फ़ायदा होगा और इस तरीके से महंगाई जो है वो कम होगी। तो मैं यही गुजारिश करूँगा अपने तमाम लोगों को कि अपनी आमदनी में इजाफ़ा करें और आमदनी में इजाफ़ा करने के लिए ये सोचें कि मैं किस तरीके से अपने आप को इस महंगाई के दौर में सर्वाइव कर सकता हूँ और बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजार सकता हूँ। इसके लिए जो है ये कदम उठाना बहुत ज़रूरी है। वीडियो सुनने का बहुत शुक्रिया। जिन हज़रात ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें और घंटी के बटन को भी दबा दें, लाइक भी कर दें, ताकि आइंदा आने वाली जो वीडियोज़ हैं वो आसानी से आपके साथ मिल सकें। शुक्रिया।